तो Amazon India के vice president mister Manish Tiwary ने Amazon sellers को बहुत बड़ी गुड न्यूज़ दी है और उन्होंने बताया है कि इस बार जो सेल रिस्पांस देखने को मिल रहा है, जो सेल्स आ रही हैं Amazon India पे, वो काफ़ी ज़्यादा हैं पिछले साल के कंपैरिजन में, या जितना हम लोगों ने सोचा था उससे कहीं ज़्यादा सेल्स दिखाई दे रही हैं। अगर सिर्फ पहले 24 घंटे की बात की जाए ग्रेट इंडियन फेस्टिवल सेल की, जो कि ओनली प्राइम मेंबर्स के लिए थी, तो उसमें तो बहुत ज़्यादा स्पाइक देखने को मिला है। और उन्होंने ये भी कहा है कि जो मार्केट में न्यूज़ चल रही थी कि कस्टमर सेंटीमेंट म्यूट हो चुका है, ऐसा बिल्कुल भी देखने को नहीं मिल रहा है। कहीं ना कहीं इस बार आपको सेल्स अच्छी देखने को मिलेंगी। और उन्होंने ये भी कहा कि बहुत सारे Amazon sellers की सेल में काफ़ी इजाफा देखने को मिलेगा उनको, और साथ में हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि हमारे जितने सेलर्स हैं सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले अपने Business को ग्रो करने के लिए, चाहे वो किसी कैटेगरी में सेल कर रहे हों। मैं आपको बता दूं, मिस्टर मनीष तिवारी ने शायद ऐसा इसलिए कहा कि कुछ दिन पहले flipkart की तरफ से एक बयान आया था, या यूं कहें कि flipkart के सीईओ ने कहा था कि इस बार लगता है कि कस्टमर सेंटीमेंट म्यूट हो चुका है। शायद मिस्टर मनीष तिवारी ने इसीलिए कहा है कि ऐसा फिलहाल उनको तो देखने में नहीं लग रहा है और Amazon India की सेल काफ़ी अच्छी है पिछले साल के कंपैरिजन में, या जितना हम लोगों ने सोचा था उससे कहीं ज़्यादा सेल्स देखने को मिल रही है। तो अगर आप Amazon पे सेल करते हैं या सेल करने का मन बना रहे हैं तो ये आपके लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है। और इस बात में सच्चाई भी झलकती है, क्योंकि आपने देखा होगा कि Amazon पे अगर आप सेल करते हैं तो जितने भी आपके आइटम्स हैं, अगर आप Amazon डॉट इन पे अपना स्टोर फ्रंट सर्च करें तो आप पाएंगे उनमें से बहुत सारे आइटम ऐसे हैं जिनकी Amazon ने डिलीवरी डेट बढ़ा दी है, काफ़ी एक्सटेंड कर दी है, क्योंकि Amazon का सिस्टम लगता है ओवरलोड हो चुका है। अब वो चाहे आप एफबीए से सेल करते हो, चाहे अपने घर से सेल कर रहे हैं इजी शिप के थ्रू, वहां पे ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है कल से कि बहुत सारे आइटम में इन्होंने डिलीवरी डेट काफ़ी एक्सटेंड कर दी है, जिसकी वजह से उन सेलर्स के ऑर्डर कम हो सकते हैं जो गो लोकल में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, मीन्स जो मल्टीपल जीएसटी से ऑपरेट नहीं करते हैं, उनको थोड़ी सेल में प्रॉब्लम हो सकती है, ऐसा मुझे लगता है। क्योंकि अगर आप किसी एक स्टेट से सेल करते हैं, लाइक आप यूपी से सेल करते हैं, उत्तर प्रदेश से, अब ऑर्डर आपके कर्नाटका महाराष्ट्र में ज़्यादा आते हैं, तो होगा क्या कि वहां पे जो आपका डिलीवरी टाइम है नॉर्मली 4 से 5 दिन का होता है, लेकिन इस समय 10 से 12 दिन का हो चुका है। सारे प्रोडक्ट में इन्होंने नहीं किया है, कुछ सेलेक्टिव प्रोडक्ट में किया है अपने लोड को वियर करने के लिए, क्योंकि इस समय एटीएस की बात करें तो यहाँ भी ओवरलोड चल रहा है, पिकअप में इनकी जो गाड़ियां हैं काफ़ी फुल हो चुकी हैं। या अगर एफबीए की बात करें वहाँ पे स्पेस नहीं है, स्लॉट्स फुल हो चुके हैं। तो शायद Amazon को उतना रिस्पांस देखने को मिल रहा है जितना Amazon ने एक्सपेक्ट नहीं किया था। इसीलिए लगता भी है कि Amazon का कहना सही है कि जितना शेप या साइज उन्होंने सोचा था कहीं ज़्यादा सेल उनको देखने को मिल रही है। तो अगर आप Amazon पे सेल करते हैं और अभी भी आपको सेल नहीं मिल रही है, आपकी सेल्स नहीं हो रही, तो आप ज़रूर देख लें कि कहीं आपका प्रोडक्ट सर्च सप्रेस तो नहीं है, या आपके प्रोडक्ट में कोई कमी तो नहीं है, या आपकी लिस्टिंग की क्वालिटी बेकार है, या आप इमेजेज अच्छी नहीं यूज करते हैं। तो समय रहते इसको ठीक कर लें तो आप भी सेल्स अपॉर्चुनिटी का फायदा उठा पाएंगे और अपने Ecommerce business को ग्रो कर पाएंगे। तो इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much for watching.